भारत में रहेकर बाटा का नाम ना सुना हो ऐसा कहना मुश्किल है। 18 साल के बेटे ने कारोबार संभाला और विदेशों में फैलाना शुरू कर दिया। कमपनी का विस्तार करने और रवर लैदर के लिए वह साल 1935 के करीब कराची होते हुए कोलकाता पहुचे। इससे पहले भारत में जूतों की इंडस्ट्री नहीं थी और जूते जापान से आयात होते थे। बाटा ने साल 1949 में कोलकाता में जूते बनाना शुरू किया। बाटा जल्थी 3500 जूते हर हफ़ते बेचने लगा था। इसके बाद बाटा ने पतना में लेधर फैक्टरी शुरू की। वह इलाका अब बाटा गंज के नाम से जाना जाता है बाटा की 18 देशों में 23 मैनुफेक्टरिंग यूनिट्स हैं। बीसवी शताबदी की शुरूात में बाटा यूरोप की सबसे बड़ी शू कमपनी थी। साल 2004 में गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्ड ने बाटा को दुनिया की सबसे बड़ी शू मैनुफेक्टरर और रिटेलर कमपनी माना। बाटा अब तक 14 अरब जोड़ी जूते बना चुका है जो सबसे ज़्यादा है। बाटा के फाउंडर टॉर्मस बाटा के नाम पर साल 2001 में चेक गमराज्य में एक विश्व विद्याले खोला गया। युनिवर्सिटी में 10,000 के करीब छात रहें और यहां कई विश्यों की पड़ाई होती है। बाटा ने पिछले साल भारत में ऑनलाइन 6.3 लाख चोड़ी जूते बेचे। बाटा के भारत में 1,300 सेकंड ज्यादा स्टोर्ज हैं। बाटा आप केवल जूते नहीं बलकि बैग्जब मुझे पॉलिश आदी सामान भी बेचने लगा है।